प्रफाव आम आदमी पर आया है हम लोग तो जी एस्टी सरकार ने लगई और हमने जी एस्टी के आधार पर व्यापार को संचालीज शुरू किया लेकिन आम उभोकता जी एस्टी के बड़े भार से परिशान है और लगभख सरकार को इस पर पुनर विचार करना होगा नहीं तो यह सर्वाइव नहीं कर पाएगा यह जो दिवाली है और जी एस्टी और लोट बंदी के बाद व्यापार जो है वो पचास परसंट कम हो गया है अभी हमारा महराज गुजराज, राजिस्तान, एमपी, च्छतिसगर तो ऐसी इस्टी हो गई है इन स्टेट की व्यापार जो है जो है 60-70% व्यापारी आया ही नहीं है कुछ मिला के थोड़ा बोट जो हमको व्यापार चला है वो साउथ से चला है जो तमिलनाठ केरला और आंदरा से चला है बाकि इस व्यापार की स्टती जी एस्टी के बाद बोट कराब हो गई है आप फायदा आपने जरूर दि इसमें हमारे चोटे-चोटे सब लोग व्यापार करते हैं जिन से हम दागे लेते हैं जिन से हम कैनवास लेते हैं जिन से हम चैने लेते हैं तो वो लोग चोटे व्यापारी है और उनका हमको जी एस्टी का बिलिंग नहीं मिलेगा तो वो जो हमको 10 परसेंट या 12 परसेंट तो हम आगे कैसे adjustment करेंगे, ये system अमको कुछ समझ में भी नहीं आ रहा है जीएस्टी आने के पेले और अब क्या बदलावा है, वियापार में बड़ा है या घटा है? नहीं, बड़ा तो कुछ नहीं है, वियापार घटा है गार, जीएस्टी आने के बाद और एसी स्थतियां पेदा हो गई है कि अब आदमी सोचने लगा है यारभ वियापार कम करना है हमको वियापार करना है यह नहीं बड़ाने यही इस्थति ब्याद है तो हमारी सरकार से यही रिक्वेस्ट है थोड़ा सरल कर दें जिससे व्यापारी भी खुश रहे और आपको टेक्स भी प्रॉपर मिले इनक्स किस तरी का सभी तरन होना कि क्या बदा हो वो जटिल समस्या आगी है आज जैसे आप डेल करोड से उपर का जिनका टर्नोवर है अब उसको हर मंथली टेक्स भरना है उसको ह हमने आज जो यहां से माल भेजा है तीन मेने चार मेने में हमारे को टेक्स नहीं आता है हमको तो यहां पहले है पंदरा दिन में आपको टेक्स भरना है अब उसका चार मेने बाद हमको टेक्स आएगा अब हम उसको कैसे मैंटेन करेंगे इधर जिन से हमको बिलिंग नहीं जिनसे GST लगके विलिंग में नहीं आ रही है उन लोगों से हम कैसे मेंटेन करेंगे हमारा क्रोस वेरिफिकेशन कैसा होगा वो तीन मेने में GST भरेंगे हम पंदरा दिन में GST भरेंगे तो कुछ सिस्टम ना तो CA समझ पा रहे हैं ना ना वियापारी समझ पा रहे हैं, ना नेता लोग समझ पा रहे हैं, कुछ याने सिस्टम समझ में नहीं आ रहा है कि किस दंग से क्या गाड़ी चल रही है